Hello students, how are you? आज की hindi की कक्षा में आप सबका स्वागत है। सभी बच्चे अपनी बुक hindi भाषा माधुरी, रफ कॉपी और पेंसिल लेकर बैठ जाएं और ध्यान से आज की क्लास अटेंड करें। तो आओ बच्चों, अब अपनी बुक में लेसन नंबर 3 पेज नंबर 17 निकाल लीजिए और हमारा आज का टॉपिक है मैं हूँ आम रसीला। इस पाठ को पढ़ाने का उद्देश्य आम के जीवन व फायदों के बारे में जानकारी हासिल करना है। तो आओ बच्चों, अब मैं आपको इस पाठ का सार सुनाऊंगी। इसमें आम ने खुद अपने बारे में बताया है कि वह गर्मियों के मौसम में आता है और उसके स्वाद के कारण सब उसको खाना पसंद करते हैं। बसंत ऋतु में उसके फूलों की महक व कोयल की मीठी आवाज़ सबको खुश कर देती है। आम ने अपने फल व पेड़ के बारे में भी बताया है कि कच्चे आम से अचार, चटनी, अमचूर आदि बनता है और पक्के आम से मैंगो शेक, जूस आदि बनता है। आम के पेड़ की पत्तियों व लकड़ियों का उपयोग पूजा व हवन में किया जाता है। पैदल सफर करने वाले लोग उसके पेड़ की छाया के नीचे आराम करते हैं और पक्षी अपना घोंसला बनाकर रहते हैं। तो बच्चों, आज आपने आम के फायदों के बारे में जाना। आम के इन्हीं फायदों के कारण इसे राष्ट्रीय फल अर्थात नेशनल फ्रूट कहा जाता है। तो आओ बच्चों, अब हम इस लेसन के कठिन शब्दों को मार्क करेंगे और साथ में उनके english में मीनिंग लिखेंगे। नंबर 1 लाइन, रसीला, र सको बड़ी ई लाको आ, रसीला means juicy, JUICY, juicy. Next, स्वाद, स्वाद means taste, TASTE, taste. Next, Ritu, Ritu means season, SEASON, season. Next, Mahak, Mahak means sweet smell, SWEET, sweet smell, SMELL, smell. Next, डालियों, डालियों means branches, BRANCHES, branches. आगे बच्चों, page number 18, bore means bloom, BLOOM, bloom. Next, आम पन्ना, आम पन्ना means cooked unripe mango, COOKED, cooked, unripe, UNRIPED, unripe mango, MANGO, mango. Next, amchur, amchur means dried mango powder, DRIED, dried mango, MANGO, mango powder, POWDER, powder. आगे बच्चों, page number 19, mango shake means mango blended with milk, MANGO, mango, blended, BLENDED, D, blended. With WITH with, milk MILK milk. Next, Amrit phal. Amrit phal means most beneficial fruit. MOST most, beneficial BENIFICIAL beneficial, fruit FRUIT fruit. Next, विशेषता। विशेषता means quality. QUALITY quality. Next, कलश। कलश means pot. POT pot. Next, राहगीर। राहगीर means passer by. PASSER passer BY by. Next, मजबूत। मजबूत means strong. STRONG strong. तो आओ बच्चों, अब हम इस लेसन की रीडिंग करेंगे। मुझे देखते ही आ गया ना आपके मुंह में पानी। मैं आम इतना रसीला जो हूँ। गर्मियों के मौसम में जब मैं आता हूँ तो कोई फल मेरे सामने टिक नहीं पाता। गली मोहल्लों से लेकर बाजारों तक बस मैं ही मैं दिखाई देता हूँ। जिसे देखो वही थैलों में भर भर कर मुझे अपने घर ले जाता है। मेरा स्वाद लोगों की जीभ पर ऐसा जमता है कि वे बस खाए चले जाते हैं। इसलिए तो मुझे फलों का राजा कहते हैं। इस पैरे की रीडिंग करके हमने यह जाना कि आम रस से भरा फल है, गर्मियों के मौसम में आता है और इसके स्वाद के कारण इसको फलों का राजा कहते हैं, मीन्स किंग ऑफ फ्रूट कहते हैं। आगे बच्चों, क्या तुमने मेरा पेड़ देखा है? बसंत ऋतु में मेरे फूलों की महक से हर कोई पगला ही जाता है। इसी समय मेरे पेड़ की डालियों पर छिपी कोयल की कूक सबको मतवाला कर देती है। इस पैरे की रीडिंग करके हमने यह जाना कि बसंत ऋतु में फूलों की महक और कोयल की मीठी आवाज सबको खुश कर देती है। आगे बच्चों, पेज नंबर 18। मेरे पेड़ों पर जो फूल आते हैं उन्हें बोर कहते हैं। यही बोर बाद में छोटे छोटे आमों में बदल जाते हैं। इन लाइनों को पढ़कर हमने यह जाना कि आम के पेड़ों पर लगे फूलों को बोर कहते हैं। आगे बच्चों, जब मैं कच्चा होता हूँ तो मेरा रंग हरा होता है। कच्चे आम की चटनी कितनी चटपटी होती है, यह तो आप जानते ही हैं। तोते तो मुझे कच्चा ही खा जाने को ललचाते रहते हैं। अगर माली ना हो तो वे मुझे पकने का मौका ही ना दें। इस पैरे की रीडिंग करके हमने यह जाना कि कच्चा आम हरे रंग का होता है और तोते भी कच्चे आम को खाने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं।
आगे बच्चों, कच्चे आम से ही अचार बनता है, जिसे आप पूरे साल चटकारे ले लेकर खाते हैं। और हाँ, मैं केवल स्वाद के कारण ही नहीं जाना जाता। कच्चे आम को उबालकर उसमें चीनी मिलाकर आम पन्ना तैयार किया जाता है। इसे पीने से गर्मियों में लू से बचाव होता है। कच्चे आम की सब्जी भी बनाई जाती है। कच्चे आम से बना अमचूर तो मसाले की तरह साल भर काम आता है। इस पैरे की रीडिंग करके हमने यह जाना कि कच्चे आम से चटनी, सब्जी, अमचूर और आम पन्ना बनता है। आम पन्ना शरीर में पानी की कमी को पूरा करता है और लू लगने से बचाता है। आगे बच्चों, जब मैं पक जाता हूँ तो फिर मेरा क्या कहना, शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति होगा जिसे मेरा स्वाद पसंद ना हो। पानी में डुबोकर रखने के कुछ घंटों बाद। आगे बच्चों, पेज नंबर 19, खाने से मेरे सारे गुण काम करते हैं। कुछ लोग मुझे चूस कर खाना पसंद करते हैं तो कुछ काट कर। मेरा मैंगो शेक तो हर गली नुक्कड़ की जूस की दुकानों पर बिकता है। इस पैरे की रीडिंग करके हमने ये जाना कि जब आम पक जाता है तो सब लोग उसको खाना पसंद करते हैं। बच्चों, आपको भी तो आम खाना पसंद है ना? और आम को खाने से कुछ घंटे पहले पानी में डुबोकर रख लिया जाए तो इसके गुणों का अधिक असर होता है। और कुछ लोग तो चूस कर आम को खाते हैं, कुछ काट कर और कुछ मैंगो शेक पीना पसंद करते हैं। आपकी मम्मा भी तो आपको मैंगो शेक बनाकर देती है ना, और आपको मैंगो शेक पीना बहुत ही अच्छा लगता होगा। आगे बच्चों, आजकल तो मेरा रस बोतलों और डिब्बों में पूरे साल बिकता है। किसी ने उसे माजा नाम दिया तो किसी ने स्लाइस और किसी ने फ्रूटी। आप तो इन्हें पीने को मचलते ही रहते हैं। इस पैरे को पढ़कर हमने जो जाना कि आजकल अलग अलग नाम से बोतलों और डिब्बों में जूस बिकता है और उसे उन्होंने अलग अलग नाम दिए हुए हैं। आगे बच्चों, मेरे बहुत से नाम हैं जैसे लंगड़ा, दशहरी, सिंदूरी, तोतापरी, चौसा, फजरी, अल्फांसो आदि। हर नाम का अलग अलग स्वाद है। मुझे अमृत फल कहा गया है। मुझे हजारों सालों से जाना जाता है। रामायण और महाभारत में भी मेरा नाम आया है। इस पैरे की रीडिंग करके हमें यह पता चला कि आम के कई नाम होते हैं। बेटा, जब आप मार्केट में जाते हो तो वहाँ पे तरह तरह के आम मिलते हैं और आमों का अलग अलग स्वाद होता है। इन्हीं क्वालिटीज़ के कारण आम को अमृत फल कहा गया है, मीन्स सबसे फायदेमंद फल कहा गया है। और हमारे पुराने ग्रंथों में जैसे रामायण और महाभारत में भी इसका नाम आया है।
आगे बच्चों, यह तो बात हुई मेरे फल की, अब जरा मेरे पेड़ की विशेषता भी जान लो। पूजा पाठ में मेरे पत्तों को ही कलश पर लगाया जाता है। मेरे पत्तों की लड़ी बनाकर दरवाजे पर टांगी जाती है। हवन यज्ञ में आम की ही लकड़ी ही जलाई जाती है। हवन में घी आम की लकड़ी से ही डाला जाता है। मेरी पत्तियां पूरे साल हरी रहती हैं, इसीलिए पुराने जमाने से ही मेरे पेड़ सड़कों के किनारे लगाए जाते हैं। मेरी घनी छाया में राहगीर आराम करते हैं और पक्षी अपने घोंसले बनाते हैं। इस पैरे की रीडिंग करके हमने ये जाना कि आम की पत्तियों व लकड़ियों का उपयोग पूजा व हवन में किया जाता है और हवन में घी भी आम की लकड़ी से ही डाला जाता है। पैदल सफर करने वाले लोग जब बहुत ज़्यादा थक जाते हैं तो पेड़ की छाया के नीचे आराम करते हैं। आगे बच्चों, मेरी लकड़ी ज़्यादा मजबूत नहीं होती, फिर भी किसानों के काम आने वाले ज़्यादातर सामान मेरी लकड़ी से बनाए जाते हैं। मेरी लकड़ी पानी में जल्दी से नहीं गलती, इसलिए इससे नाव भी बना लेते हैं। इस बारे में बताया गया है कि किसानों के उपयोग का सामान ज़्यादातर आम की लकड़ी से ही बनाया जाता है। किसान बेटा फार्मर होते हैं जो खेतों में काम करते हैं। आम की लकड़ी पानी में जल्दी खराब नहीं होती, इसलिए इसका उपयोग नाव बनाने में किया जाता है। नाव मीन्स बोट बनाने में किया जाता है। तो देखा बच्चों, आज हमने आम के बारे में पढ़कर यह जाना कि इसके बहुत सारे उपयोग हैं। यह केवल खाने में ही नहीं बल्कि बहुत सारी वस्तुओं को बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है, तभी तो इसको अमृत फल कहते हैं। बच्चों, आप इस पाठ की अच्छी तरह से रीडिंग करेंगे। अगली वीडियो में आपके साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए।